क्या नाम है आपका आपको कोड़ की आवाज आ रही है आवाज आ रही है सर बहुत हल्की सी आवाज आ रही है क्या नाम है आपका सर लिपीन कुमार अटल यह क्रिमिनल कंटेम्ट आपके खिलाब रेजिस्टर किया गया आपको जानकरी है हाँ सर है जानकरी है किस कारण से आपके किलाब ये कंटेम्ट रेइस्टर हुआ है सर ये कंटेम्ट मुझे जो है मेरे साथ विद्वेश पून तरीके से कुछ बातें जसाब की रही हैं पिछले कुछ समय से जिसके लिए मैंने उनके खिलाब एक पिटीशन भी लगाया हुआ था WP No.24230 और उसकी वज़े से वो कुछ मुझसे पुरुवाग रहा रखते थे तो इस कारण से उन्होंने जिनांक 22 जनवरी को और ये मेरे लिए एक FIR दर्श करवाया कि मैंने उनके साथ में कुछ अबदरता किया है गलत किया है इस तरह की बात बताते वे थाने पर बेच कर करके जबकि श्रीमान जी मैंने कोई अबदरता नहीं की थी और ना मैंने कुछ गलत किया था बलके यह एसा हुआ है सर कि वो जाइस पे से नीचे उतर करके और श्री दूबे साहब ने मेरा हाथ मरोड दिया और मेरे को और पूरा घायल कर दिया मेरी ग्लेंट थी मेरे कैंस उतना है सर का इक गठान टैप हो रहा था हाथ में वह भी फूट ग популяр में मेरे की रिकारर्डिंग मेंने की पूरी वीडियो रिकॉरडिंग है सर मेरे फोन में आइडियो मेरा फोन जो था उस पर और वो पुलिस ने जब तबी किया हुआ है सर जिसमें पूरी घटना है कि जज साहब ने मेरे साथ मार्पिट की डाइस से नीचे उतर करके सर और उल्टा मेरे खिलाफ यह एलिगेशन लगा दिया कि मैंने और उनके उपर क कुछ गलत किया है सर प्रमान है सर मेरे इस बात घटना का पूरा वहां पर खड़े वे एक नंद किशोर चोहान एड़ोकेट थे उन्होंने भी एफिडेविट पर पूरी बात बताई थी कि जज सामने नीचे उतर के मेरा हाथ मरोड के और मेरे साथ में जो है मेरा मोबाइल करने का भी प्रयास किया गया सर और पुलिस ने उसको साइबर सेल में भेजा है मुरे मोबाइल को सर अगर आप जाच करवाएंगे सर तो मैं निर्दोश हूं सर और यदि मैं दोशी पाया जाओं तो मुझे डबल दंड दिया जाए सर जितना भी दंड उससे दुगना हो के सर घयल हो करके और पूरा खाना वदोश जीवन जी रहा हूं सर में मेरी गलती हो तो मुझे पनिश्ट किया जाए सर अधरवाइस मेरी को कोई गलती नहीं सर इसमें पहली बार ऐसा हुआ होगा इतिहास में कि जद साहब डाइस से नीचे उतरके और वकील को इस तरह से मारपीट करते हैं सर और मेरा मोबाइल चीन लेते हैं सर जो सवाल पूछा जाता है उसका जवाब देना और कुछ बोलने का जुरूत नहीं है सर यह जो आपके किलाव रिजिस्टर किया गया है सर पिसे ने ले में आपको बिल्कुल स्विकार नहीं करता हूं सर मेरे पास मतलब मैंने ऐसा किया ही नहीं सैंति बाकी है में जीवन में भी अगर मेरे से कोई कि आप अपस्तेत क्यों नहीं हो रहा है कोड में सर मैं बीमार हूं सर में को डेंगू हो गया था और इसके पहले भी मुझे कैंसर जैसी शिकायत की भी जानकरियां और डॉक्टर ने बताये लक्षन है कुछ और मैं इस कारण से सर उप्चार कर रहा था और उप्चार की वजए से कुछ मुझे बिलकुल भी सलहा दी कही है कि मैं कहीं पर भी ज्यादा ट्रेविलिंग वगरा वी चाहिये और अब भी अटरा वनाई 80572024 अट्रा आओवर प्रॉक्षण पासि थान्टा इस्यूंट सेमालण इस कंट्राप्या लॉक्ट इन्हत भी तूबैंज थानियां इट्ट्यूंट्ट थे लुट्सेट इन्ट अंट्यूंट्थ नव्यां लीच्टिझा ट्रॉक्षट और अप्रूट अ मुझेष्ट उज 8 9 3 approximately so that's just read section 10 yes every high court shall have an exercise the same jurisdiction powers and authority in accordance with same procedure in practice in respect of contempt of court subordinate to it as it has and exercises in respect of contempt of itself फ्रॉड़ खप्री के इहाम गर्शेक्ट शेंसे प्रॉड देए लुट सब्सक्राइब इर बेन प्रॉड ट्रॉड शेंट इन अजर थू बंडरोफ लूह रिख ट अ हम रीज़ पूमिशन अ प्रफॉज रीज़ अनुटाप्ट राभिक है और प्रफंट इंध कि अ परिख ने कुछ रावड तो पुछ प्रफ्ट इंख विव जब टुट लो टुट य्दावर्स कर दूटंव धर प्रफंग तो प्रफिक क्ई अ सबुन गौर्यावट रिष् जो इंन आप ऑन पुमजारी हो विन नार्तव हो पंपर एका राइ liar हो अ।वा ही ही जाआ है लाघ जाननपर ट्रीज ए लिग्सट गाप्या है जाटरी ल बाते हैं या ला य खी है नोबू है अने है9 silब ही या a prayer is made with regard to an independent probe in the entire incident that will be a subject matter of a contempt this is a petition ultimately there is a petition filed like h2 for causing gross contempt against the court you cannot there is not some counterclaim that you can keep filing there really if you go to whatever court you want and file whatever you want you can't expect this it's a contempt this is not a suit where he can have counterclaims there's a repetition pending in that regard but i have requested from the same and problem that i play your case action this also will have to go anything else well that's all my i'm going to catch 22 situation but if i come and apologize here no they are not asking you to apologize but then it's the law permits that i can apologize what you have to reply that you have not done they have only given your primary objection so in the objections and and valid my submission before this court saying that the incident the way it has been made out by the complainant valid is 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 not true this this is this is my defense so we will deal with it you have any any other effort able to file other than your preliminary objection defense but it depends my time ii number eight zero five seven is an application seeking department of the instant content procedures against he stated that in pursuance to the alleged incident an fir has also been lodged against him which has been challenged by him by filing mcrc 7847 or 24 what is it what do you mean old number it was filed in indore my lord it has been transferred from indore by taking same number before the high court had high court bench at indore therefore until and unless the same is disposed on the proceedings here it should be deferred we are unable to accept the said contention in terms of the alleged incident an offense under the ipc may have been made out so also a proceeding for contempt would also arise therefore these are the two causes which the petitioner would have to face there is no question of deferring the consideration of the mcrc uh the consideration of this contempt only because the mcrc is is pending adjudication even otherwise they said mcrc is also listed along these petitions which which are here later hence for these reasons 8057 is dismissed document number two six seven six of 24 objection quam and a proviso to section 10 8 9 3 6 in an application seek an independent probe into the alleged incident through any independent agency various reasons are assigned to sustain the prayer for an investigation in the matter was saying the veracity of the so-called incident dated 22 1 2024 or 9 2 2024 through any independent agency we do not intend to labor much on this application since these are not proceedings where such applications could be found these proceedings have been initiated on the ground that a contempt of court has been committed by the accused if at all he has any if at all he needs any relief of an independent probe into the alleged incident is always free to do so in an appropriate court such prayer could not be maintained in a petition for contempt hence the application is dismissed not be distinguished is